नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे channel cook with Suman Rathore पे। आज हम बनाएंगे शादी पार्टी वाला बहुत ही डिलीशियस बूंदी का रायता, जिसे बनाना बहुत ही आसान है, एकदम झटपट बन करके रेडी हो जाता है और टेस्टी तो इतना होता है कि मन करता है पीते ही जाएं। तो इस रायते की रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही डिलीशियस बनता है। तो चलिए बिना किसी देरी के रेसिपी शुरू करते हैं। बूंदी का रायता बनाने के लिए मैंने इस बोल में दो कप दही ले लिया है। वज़न से देखें तो पूरा 500 ग्राम दही है। दही आपको एकदम फ्रेश लेना है, ज़्यादा खट्टा दही नहीं होना चाहिए। अब इस दही को हम फेंटेंगे तो विस्क से मैं इसे लगातार चलाते हुए एक मिनट के लिए फेंट लूँगी ताकि दही एकदम क्रीमी और स्मूथ हो जाए। तो देख सकते हैं एक मिनट तक दही को मैंने फेंट लिया है, दही एकदम क्रीमी हो चुका है। अब हम इसमें थोड़ा पानी ऐड करेंगे। तो एक कप मैं इसमें पानी डाल रही हूँ, ये पूरा 250 ml पानी है। ज़रूरत पड़ी तो थोड़ा पानी बाद में ऐड कर लेंगे। अब पानी को आप दही के अंदर अच्छे से मिक्स कर लें। आपने देखा होगा कि जो शादियों में हम रायता खाते हैं वो थोड़ा पतला होता है, तो दही को आपको थोड़ा पतला कर लेना है। तो अब इसकी कंसिस्टेंसी देख लें आप, ये देख सकते हैं अभी ये एकदम क्रीमी है और थोड़ा सा मुझे गाढ़ा लग रहा है, तो थोड़ा पानी इसमें हम और ऐड करेंगे। तो आधा कप पानी मैं इसके अंदर और डाल रही हूँ। तो कुल मैंने यहाँ पर साढ़े तीन सौ एम एल इसमें पानी डाल दिया है। अब इस पानी को भी अच्छे से आप इसके अंदर मिला लें। तो अब आप देख सकते हैं कि दही एकदम परफेक्ट है, बिल्कुल इसी तरह का रखना है आपको दही को, इतना पतला होना चाहिए ये। अब हम इसमें ऐड करेंगे बूंदी। तो एक कप मैं इसके अंदर मसाला बूंदी डाल रही हूँ, आप नॉर्मल वाली बूंदी भी ले सकते हैं। पूरी 100 ग्राम बूंदी है ये। दोस्तों जितने भी हलवाई लोग होते हैं ना, वो डायरेक्ट बूंदी को दही में ही डालते हैं। इससे क्या होता है, बूंदी में हल्का सा क्रंच बना हुआ रहता है और बहुत ही टेस्टी रायता बनता है। और वैसे भी बूंदी 10 मिनट में ही फूल करके सॉफ्ट हो जाती है। तो इसे आपको अलग से पानी में भिगो करके बाद में दही में डालने की ज़रूरत नहीं है। अब हम इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो सबसे पहले आधी छोटी चम्मच काला नमक डाल दें, आधी छोटी चम्मच सफ़ेद नमक डाल देंगे, आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, एक चौथाई छोटी चम्मच हींग डाल देंगे और एक छोटा चम्मच डालेंगे भुना हुआ जीरे का पाउडर, जो कि बहुत बढ़िया लगता है रायते में। और एक डाल देंगे बारीक कटी हुई हरी मिर्च। अगर तीखा कम पसंद करते हैं तो इसे स्किप कर सकते हैं। अब इन सारे मसालों को हम दही के अंदर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बहुत ही टेस्टी रायता बनता है इस तरीके से। तो देख सकते हैं सारे मसालों को मैंने इसमें मिला लिया है। अब हम इसमें डालेंगे आधी छोटी चम्मच चाट मसाला थोड़ा सा डाल देंगे इसमें बारीक कटा हुआ हरा धनिया, जो कि बहुत अच्छा लगता है रायते में। अब इन दोनों को हम अच्छे से रायते के अंदर मिक्स कर देंगे। तो देख सकते हैं मैंने इन्हें अच्छे से मिला लिया। अब हम इसमें डालेंगे एक मैजिक इंग्रेडिएंट, जो है पुदीना की पत्तियाँ। तो मैंने यहाँ पर सात से आठ सूखी पुदीना की पत्तियाँ ली हैं। इन्हें आप दोनों हाथों के बीच में इस तरह से क्रश करके डालें रायते में, बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आएगा और जो रायते का स्वाद है ना वो एकदम दुगना हो जाता है इससे। तो इसे आपको बिल्कुल स्किप नहीं करना है, ज़रूर से डालें इसे आप और अच्छे से मिक्स कर लें रायते में। तो ये देख सकते हैं कितना बढ़िया और डिलीशियस लग रहा है Raita, एकदम क्रीमी बना है। अब हम क्या करेंगे, इस रायते को 10 मिनट के लिए फ्रिज में रख देंगे। तो 10 मिनट बाद आप देख सकते हैं कि Raita कितना गाढ़ा हो गया है और जो बूंदी इसमें हमने डाली थी ये फूल करके साइज़ में डबल हो गई है, काफ़ी सॉफ्ट हो गई है। तो थोड़ी बूंदी को लेकर के आप चेक कर लें। तो ये देखिए जैसे ही मैं इसे दबा रही हूँ एकदम आसानी से दब रही है, इसके अंदर तक जो दही है वो भर गया है। बहुत ही डिलीशियस Raita बना है। तो ये लीजिए दोस्तों, एकदम शादी पार्टी वाला बूंदी का रायता रेडी है। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आपको ये Recipe pasand आई हो तो प्लीज़ video को like करना, साथ ही channel को subscribe करके बेल आइकन को ज़रूर से दबाना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।